ट्रैक्टर रैली के दौरान हुई हिंसा के बाद एक्शन में आए Yogi Adityanath की बड़ी डिमांड, शाह को हटाओ, योगी को गृहमंत्री बनाओ की उठी आवाज। योगी राज में कितनी बदल गई है उत्तर प्रदेश की तस्वीर? क्या PM Modi के उत्तराधिकारी होंगे योगी? 2022 में क्या फिर से चलेगा योगी का जादू? क्या कहते हैं मुख्यमंत्री Yogi Adityanath के बदलते सितारे? देश के नवरत्नों में से एक Yogi Adityanath पर देखिए श्री Sant Betra Ashoka जी की बड़ी भविष्यवाणी, वो भी सिर्फ Dharm Gyan पर। नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। मैं kavita राणा, मेरे साथ मौजूद है एक बार फिर से विश्व प्रसिद्ध सुदर्शनचक्र ज्योतिषाचार्य श्री Sant Betra Ashoka जी। सर, आपका स्वागत है।
नमस्कार।
Dharm Gyan पर ही यूपी के विधानसभा चुनाव को लेकर श्री Sant Betra Ashoka जी ने यह भविष्यवाणी की थी कि भाई यूपी का जो मुख्यमंत्री होगा उसका नाम ए यानी कि अ अक्षर से ही शुरू होगा। नतीजतन सच साबित हुआ, अजय सिंह बिष्ट यानी कि Yogi Adityanath यूपी के मुख्यमंत्री बने। अब देखिए ना, हाल ही में जो ट्रैक्टर रैली के दौरान हुई हिंसा के बाद जिस तरह से Yogi Adityanath एक्शन में आए, उसके बाद सोशल मीडिया में उन्हें देश का गृह मंत्री बनाने की मांग उठने लगी और आज की तारीख में लोग उनमें प्रधानमंत्री Narendra Modi जी का विकल्प ढूंढ रहे हैं। आखिरकार Yogi Adityanath जी के बदलते सितारे क्या कुछ कहते हैं, क्योंकि 2022 में यूपी के विधानसभा चुनाव है और इसी को लेकर आज हम एक बार फिर से श्री Sant Betra Ashoka जी से जानेंगे। सर, क्या लगता है आपको Yogi Adityanath के बदलते सितारे आपके अनुसार, आपकी गणना के अनुसार किस ओर इशारा कर रहे हैं?
देखिए, जैसा कि मैं भविष्यवाणी कर चुका हूँ 2024 में
जी, सटीक बैठी एकदम। हम्म।
24 से 29 तक का जो कार्यकाल है उसमें बीजेपी ना भूतो ना भविष्यति और देश के प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी ही होंगे।
जी। हम्म।
उसके बाद का जो है, जो टेन्योर है, देखिए Yogi Adityanath जी जो हैं बीजेपी के नवरत्नों में अब आ गए हैं। जिस तरीके से यूपी को माननीय योगी जी ने, आदित्यनाथ जी ने जिस तरीके से इनको, इन्होंने उसको एक्सप्लोर किया, उसमें अपॉर्चुनिटीज़ को ड्रिल किया है।
हम्म। बिल्कुल।
और सबसे बड़ी चीज़ जो राम मंदिर का निर्माण है, ये विश्व के लिए एक ऐसा स्थल है कि जो आपको सिर्फ यूपी ही नहीं, देश की इकोनॉमी में भी बहुत बड़ा योगदान देगा।
जी।
और इसकी भविष्यवाणी मैं बहुत पहले कर चुका था कि यूपी में राम मंदिर के 10 किलोमीटर के डाया में जितने भी गांव हैं, जो भी आपकी लोकेलिटी है, उसमें बहुत जल्दी जो है वहाँ पे बहुत उन्नति होगी।
हम्म।
यूपी के साथ में
हम्म।
आप ये देखिएगा कि आपका दूसरा जो है वो है काशी विश्वनाथ बनारस।
हम्म। जी।
बनारस भी आपका जो है इन्हीं के उसमें आता और वो माननीय मोदी जी का कार्य क्षेत्र है। और अभी जो बनारस में जो चेंजेस हुए हैं, जिस तरीके से काशी विश्वनाथ का जो कॉरिडोर बना और जिस तरीके से बनारस में, बनारस के 80 घाटों को जिस तरीके से चमकाया गया है और जो वहाँ डेवलपमेंट हुई है, और उसके बाद कृष्ण जन्मभूमि भी ऐसा तीर्थ स्थल है जिसको अगर फोकस करके डेवलप किया जाता है।
कॉरिडोर जो बन रहा है, बिल्कुल।
देखिए, अब समय ऐसा आ गया है हिंदुस्तान में, आपको अपने अपने धर्म स्थलों को, धर्म स्थलों की रक्षा, उस धर्म स्थल की पेरिफेरी में जितने लोग रहते हैं उनको उसको ऑन करना चाहिए और ये बात दिमाग में रख के आगे बढ़ना चाहिए कि आपके किसी भी धर्म स्थल को कोई मेलाफाइड इंटेंशन से नुकसान ना पहुंचाए। जिस तरीके से घटनाएं हो रही हैं साधु समाज पे, आपका मंदिरों पे, जिस तरीके से जो है ये अर्बन नक्सल्स जो हैं अटैक करके कोशिश कर रहे हैं अस्थिरता फैलाई जाए और दूसरे वर्ग को उसका दोषी मानकर आपस में गृह युद्ध की पोजीशन लाई जाए, उसके लिए देश की आवाम को संचेत रहना है।
जी। हम्म।
यूपी जो है भारत की सबसे बड़ी स्टेट है और पॉपुलेशन के हिसाब से भी सो वेरी बिग, ऑस्ट्रेलिया जैसी कंट्री के बराबर है और उसका जो मुख्यमंत्री है वो एक देश के प्रधानमंत्री के बराबर है।
जी। हम्म।
और जिस तरीके से माननीय योगी जी ने यूपी को हैंडल किया है, उनकी जो वो बात है गुंडा तत्व के लिए, या तो सुधर जाओ या यूपी छोड़ के भाग जाओ।
जी।
आपने बहुत बढ़िया प्रश्न किया है कि जो जनता है वो ये चाह रही है कि माननीय योगी जी को देश का गृह मंत्री बनाने की जो आवाज़ आ रही है, मांग आ रही है, लेकिन गृह मंत्री जो देश के हैं वो अपने आप में बहुत सक्षम है।
हम्म। हम्म। जी।
वहाँ पे आप क्वेश्चन मार्क लगा ही नहीं सकते। लेकिन माननीय योगी जी के पास जो काम है उसको अगर वो पूरा करें तो विश्व में ये जो यूपी स्टेट है ये आपको अलग ही चमका के देंगे, क्योंकि यहाँ पे जो चीज़ें हैं, मैं तो देश की आवाम से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि उनको यूपी को बेंचमार्क बनाना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
जिस तरीके से यूपी में माननीय योगी जी ने निस्वार्थ भाव से मंदिरों के लिए, तीर्थ स्थलों के लिए जिस तरीके से फंड्स दिए हैं और जो कार्यक्रम कार्यक्रम किया है, जो जो उन्होंने आपका एक्शन लिया है और गुंडा तत्व को यूपी में से भगाने के लिए जो उनका स्टेटमेंट था, या तो सुधर जाओ या फिर भाग जाओ।
हम्म। जी। हम्म। भाग जाओ।
खुदा ना खास्ता कल अगर योगी जी देश के आने वाले टाइम में, क्योंकि ये नवरत्न है हमारे बीजेपी के, देश के नवरत्नों में है, बीजेपी को छोड़ दीजिएगा, देश के नवरत्नों में ऐसा बंदा अगर गृह मंत्री बनता तो ये जितनी विघटनकारी ताकतें हैं, अलगवादी हैं, टुकड़े टुकड़े हैं, उनको एक ही मैसेज होगा, भाई लोगों आपका काम अब ख़त्म हो चुका है, या तो देश छोड़ दो या सुधर जाओ, देश की धारा में आ जाओ।
हम्म। हम्म। जी।
देश की देखिए, जो लोग हैं, जो लोग भ्रमित हैं या किसी भी लालच या किसी भी लोभ के कारण
हम्म।
देश के विपरीत अगर वो कुछ करते हैं तो उनकी कहीं मजबूरी है। जब एडमिनिस्ट्रेशन
हम्म।
योगी जी की तरह का स्ट्रोंग होगा, आने वाले समय में ये लोग दस बार सोचेंगे कुछ गलत करने से पहले।
जी।
आज आप देखिएगा, ये मैंने अपनी पिछली भविष्यवाणी में बोला था कि देश में इंटरनल सर्जिकल स्ट्राइक की ज़रूरत है और वो ये 2078 संवत के अंदर राक्षस नामक संवत होने के कारण ये सारे लोग जो हैं राक्षसी वृत्ति के हैं, राक्षसी मानसिक मानसिकता के हैं, वो अपनी अपनी बिलों से किसी ना किसी कारण बाहर आएंगे।
जी। हम्म।
जिस तरीके से सीएए में उन्होंने तांडव किया, अभी किसान आंदोलन में किया, आगे मैंने भविष्यवाणी की है नेक्स्ट इनका टारगेट जो होगा जय जवान, ये जवान को भी भ्रमित करेंगे, कोशिश करेंगे, लेकिन अब नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जवान को भ्रमित करोगे तो जवान बख्शेगा नहीं।
किसान आंदोलन में क्या? हम्म। जवान। हम्म। हम्म।
और अब अवाम के सामने आपके मुखौटे उठने के बाद, उतरने के बाद अवाम भी आपको सड़कों में कहीं बैठने नहीं देगा। ये गलती दोबारा नहीं होगी। तीन महीने आपका सीए और तीन महीने आपका जो है किसान, किसान आंदोलन। किसानों का आंदोलन जायज़ था उनकी मांगों के लिए, लेकिन उसमें जो विघटनकारी ताकतें और टुकड़े टुकड़े गए और आपका अर्बन नक्सल घुसे और उन्होंने जो देश की बर्बादी की, देश को रोक दिया, ये अब नहीं होगा।
जी। हम्म।
तो आपका कहना जो है योगी जी के लिए, लेकिन योगी जी का जो टास्क है यूपी को
चमकाने का,
चमकाने का, यूपी में आप देखेंगे जो आपकी ए क्लास सिटीज़ हैं बहुत सारी आ रही हैं और वहाँ पे बहुत बढ़िया काम हुआ है और गुंडाराज ख़त्म किया है।
जी।
वहाँ आप अगर आप देखेंगे तो सीए में भी जो उनका एक्शन था और अभी जो किसान आंदोलन में भी उन्होंने विघटनकारी ताकतों को बॉर्डर तक पहुंचने नहीं दिया।
नहीं दिया।
किसान तो आए हैं यूपी से, ऐसा नहीं है, लेकिन गलत आदमी की हिम्मत नहीं थी कि वो सामने आए। तो ऐसा स्ट्रॉन्ग एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेटर तो चाहिए, लेकिन देश के जो हमारे गृह मंत्री हैं वो अपने आप में बहुत सक्षम हैं।
सर, अगर मोदी जी के विकल्प विकल्प के तौर पे आप देख सकते हैं Yogi Adityanath जी को, आपकी भविष्यवाणी है दो हज़ार उनतीस दो हज़ार उनतीस तक मुझे याद है कि फागू से ही, हिमाचल के फागू से ही आपने Dharm Gyan पे भविष्यवाणी की थी, दो हज़ार उनतीस तक मोदी जी को सत्ता से कोई नहीं हिला पाएगा, लेकिन उसके बाद आगे देश के आ, आने वाले भविष्य में हम्म
बिल्कुल। देखिए, फागू से जो भविष्यवाणी मोदी जी के लिए मैंने की थी वो की थी 2019 में, लेकिन मोदी जी के लिए 14 मई 2014 में मैंने सुदर्शन न्यूज़ पे ये भविष्यवाणी की थी कि मोदी जी को अगले 15 साल तक कोई नहीं हिला सकता।
जी उनतीस तक के लिए। हम्म हम्म हम्म
तो पहला टर्नओवर
मोदी जी का
284, दूसरे में मैंने 299 प्लस माइनस फाइव बोला था।
हम्म हम्म
इसी चैनल से नीम करोली बाबा के दरबार से ये भविष्यवाणी हुई थी और वो आपका 303 गया और 353 आपका जो है एनडीए को मिला।
हम्म जी जी हम्म
और फागू जैसे जो फागू से जो भविष्यवाणी हुई है, माहौल सत्ता लोलुप नेताओं की गलतियों के कारण 418 प्लस की तरफ जा रहा है और ये होगा।
अठारह हम्म सर जाते जाते बस एक ही सवाल जानना चाहती हूँ कि राकेश टिकैत के आंसुओं से जो किसान आंदोलन फिर से थोड़ा बहुत जग गया है, क्या लगता है, क्योंकि 2022 के चुनाव है और अब विपक्षी पार्टियां उनके इर्द गिर्द नजर आ रही है, क्या Yogi Adityanath जी को, क्या उनकी कुर्सी को राकेश टिकैत से खतरा है 2022 के चुनाव में यूपी के? लगता है सर आपको?
देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताऊं, राष्ट्रभक्त, देशभक्त, राष्ट्रवादी
हम्म हम्म हम्म
जो भी मानसिकता के हमारे नेता हैं वो एनडीए के फोल्ड से बाहर नहीं जाएंगे।
नहीं जाएंगे।
उनको खरीदने की कोशिश की जाएगी, उनको फिर उकसाया जा सकता है, लेकिन जो भविष्य देश का नज़र आ रहा है 2024 का, जिन लोगों ने गलती की वो भी वापस एनडीए में आएंगे। देखिए, मैंने बिहार के बारे में आपकी भविष्यवाणी की थी कि नीतीश कुमार जेडीयू जो है बीजेपी में वापस आएगा, एनडीए में वापस आएगा।
जो भविष्यवाणी आपके साथ साबित हुई बिहार चुनाव में।
सत्य साधु अभी महाराष्ट्र में भी शिवसेना हिंदुत्व के झंडे के नीचे, मैं तो कहता हूँ शिवसेना जो एक ऐसा दल था वो जो सिर्फ हिंदुत्व की बात करता था, लेकिन सत्ता लोलुपता में गलतियाँ हो जाती हैं, लेकिन गलती को अगर टाइम से आदमी सुधार ले, सुबह का भटका अगर शाम को वापस घर आ जाता है तो उसको भटका हुआ नहीं बोलते हैं।
हम्म जी भटक गया है। हम्म हम्म
और ये 2024 में कोई भी राष्ट्रवादी मानसिकता का नेता किसी भी पार्टी में है और युवा है, राकेश टिकैत जी तो युवा हैं और वो अपने ऊपर क्वेश्चन मार्क नहीं लगाएंगे, क्योंकि ये जो दाग 26 जनवरी वाला इन्होंने अपने ऊपर लिया है, इसको धोने के लिए इनको जो है देश हित, राष्ट्र हित के लिए कभी भी विघटनकारी ताकतों या सत्ता लोलुप नेताओं का साथ नहीं देना है और ना ही ये देंगे।
हम्म आगे आना पड़ेगा। हम्म। नहीं देना। जी।
मैंने बताया था, देखिए देश की सेना में किसान, किसान पुत्र 80% है, चाहे वो राजपूत है, चाहे वो जाट रेजिमेंट है, चाहे वो गोरखा रेजिमेंट है, चाहे वो गढ़वाल रेजिमेंट है, चाहे वो डोगरा रेजिमेंट है, चाहे वो सिख रेजिमेंट है, इनमें जो किसान वर्ग के लोग हैं उनके अंदर देशभक्ति के लिए जो जज्बा होता है हृदय में,
जी। गोरखा जी। हम्म। हम्म। हम्म।
वो कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि किसान भी देशभक्त, इससे बड़ा देशभक्ति नहीं है जो आपको आने देता है। तो इसलिए क्वेश्चन डजेंट अराइज कि राकेश टिकैत जी मोदी जी के उससे बाहर जाएंगे।
जी। हम्म। चलिए सर, हमसे बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ श्री Sant Betra Ashoka जी, जिनसे हमने जाना कि किस तरह से Yogi Adityanath के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश ना सिर्फ चमकेगा बल्कि उसकी तस्वीर ही बदल जाएगी। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।